Education यूट्यूब चैनल पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम MCC की कुछ अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा MCC ने रिफंड के regarding नोटिस दिया है, उसके बारे में भी बात करेंगे और सभी स्टेट की Counseling Updates के बारे में बात करेंगे कि आज की डेट तक क्या अपडेट्स है स्टेट्स की। तो सबसे पहले हम MCC के नोटिस की बात कर लेते हैं। तो जिन कैंडिडेट का 2022 में रिफंड नहीं आया था, उनकी यहाँ MCC ने एक लिस्ट पब्लिश की है। तो जिन कैंडिडेट्स का ये रिफंड नहीं आया था, वो कैंडिडेट इसमें एक एनेक्सर दे रखा है, उसके साथ में कुछ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगा करके MCC को भेजें ये, तो ये आपका रिफंड आ जाएगा। इसमें फॉर्मेट दिया हुआ है, एनेक्सर ए दिया हुआ है और इसके साथ जो डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, कॉपी ऑफ आधार कार्ड है, एडमिट कार्ड है 2022 का, बैंक अकाउंट की डिटेल है जिससे ये आपने पेमेंट किया था और जिस अकाउंट में वापस रिफंड आना है, और पासबुक की स्कैन कॉपी भी आपको भेजनी है। तो ये सारा सब कुछ MCC को देना है और ये स्टूडेंट की लिस्ट है जिनको रिफंड अभी मिला नहीं है, 65 कैंडिडेट्स हैं। बाकी ईयर्स की पहले ही MCC ने लिस्ट जारी कर दी थी, यानी 2019, 20, 21, 22 सभी के लिए जारी कर दी थी पहले, तो उसका वीडियो मैं पहले बना चुका हूं, तो आप ये देख सकते हैं अगर आपका पहले भी रिफंड नहीं मिला तो। अब MCC की एक बार डेट के बारे में बात कर लेते हैं, थर्ड राउंड के बारे में। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि second राउंड की लास्ट डेट ज्वाइनिंग 28 अगस्त 23 है। 31 अगस्त है 23 शाम 5 बजे तक आप इस seat को रिजाइन कर सकते हैं अगर कोई कैंडिडेट रिजाइन करना चाहे जिनका स्टेट में admission हो चुका है या फिर वो ऑल इंडिया में admission नहीं लेना चाहते, second राउंड की seat को रिजाइन करना चाहते हैं तो वो 31 अगस्त शाम 5 बजे तक कर सकते हैं। इसके बाद 31 अगस्त को ही थर्ड राउंड के लिए फिर फ्रेश registration स्टार्ट हो जाएंगे। जिन कैंडिडेट ने registration नहीं किया है वो फ्रेश registration कर सकते हैं, जिन्होंने registration कर दिया है उनको registration करने की आवश्यकता नहीं है थर्ड राउंड के लिए। थर्ड राउंड के लिए जो चॉइस फिलिंग का टाइम है वो 1 टू 5 सितंबर है, तो 1 से 5 सितंबर तक आप चॉइस फिल कर सकते हैं थर्ड राउंड के लिए। एट्थ ऑफ सितंबर 23 को Result आ जाएगा और लास्ट डेट ज्वाइनिंग जो रहेगी वो एटीन्थ सितंबर 23 रहेगी। second और थर्ड राउंड में काफी समय दिया जाता है ज्वाइनिंग के लिए, क्योंकि स्टूडेंट को पहले वाले कॉलेज में जाके वहां से रिपोर्टिंग की हुई होती है तो रिजाइन देना होता है अपग्रेड की कंडीशन में, और जो seat उनकी अपग्रेड होती है तो वहां जाके admission लेना होता है, इसलिए काफी समय दिया जाता है रिपोर्टिंग के टाइम के लिए।
तो ये तो था MCC का। अब स्टेट का एक बार हम अपडेट देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं राजस्थान स्टेट की। तो राजस्थान स्टेट की जो चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है वो एक दिन के लिए एक्सटेंड हो गई थी, ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त 23 रखी गई है। शाम पांच बजे तक, तीन बजे तक आप पेमेंट कर सकते हैं ट्वेंटी सिक्स अगस्त 23 को। इसके बाद हरियाणा स्टेट का Result आ चुका है, कट ऑफ काफी हाई गई है, 623 कट ऑफ रही है। first round में इसकी 625 रही थी, second राउंड में 623 कट ऑफ रही है हरियाणा स्टेट की। अभी 29 अगस्त 23 तक प्रोविजनल fees डिपॉजिट कर सकते हैं। उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का शेड्यूल आएगा और उसके अकॉर्डिंग admission का भी शेड्यूल आएगा। तो इसमें आप second राउंड में seat अलॉट होगी तो admission ले सकते हैं, अदरवाइज आप थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं या mop up सॉरी ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसके बाद बात करें आईपीयू दिल्ली की, तो आईपीयू दिल्ली का जो Result आना है वो 28 ऑफ अगस्त 23 को आ जाएगा। 28 अगस्त 23 को second राउंड का Result जारी हो जाएगा। अब बात करते हैं हम यूपी स्टेट की, तो यूपी स्टेट की आज चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है शाम पांच बजे तक, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त 23 शाम पांच बजे तक लास्ट डेट है। जिन कैंडिडेट ने second राउंड में चॉइसें फिल कर दी हैं उनको लॉक करना जरूरी है, क्योंकि अगर चॉइसें लॉक नहीं होती हैं यूपी में तो वो कंसीडर नहीं की जाती हैं। तो जिन कैंडिडेट्स ने चॉइसें अभी तक फिल नहीं की हैं UP state quota second round के लिए, वो second राउंड के लिए चॉइस फिल कर दें और उसको लॉक जरूर कर दें। आज शाम पांच बजे तक का टाइम है 26 अगस्त 23 को। Result 29 अगस्त सॉरी 28 अगस्त 23 को आ जाएगा और ज्वाइनिंग 29 से 4 सितंबर 23 तक रहेगी यूपी स्टेट के लिए। बात करें बिहार स्टेट की, तो बिहार स्टेट का काफी लेट हो रहा है। अभी first round का Result आया है, 29 तक स्टूडेंट्स को रिपोर्ट करनी है। बिहार स्टेट भी एक फ्री एग्जिट है, जिन कैंडिडेट्स को अगर seat ज्वाइन करनी है तो वो फ्रीज या अपग्रेडेशन का ऑप्शन दे दें। दोनों का अगर ऑप्शन देते हैं, फ्रीज करते हैं या अपग्रेडेशन करते हैं, उस कंडीशन में कॉलेज जाकर के डिपॉजिट डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरिफिकेशन करवाना जरूरी है। इसमें आप फ्री एग्जिट भी ले सकते हैं। तो 29 अगस्त तक है second राउंड का Result, इसके बाद जारी होगा। second राउंड में बिहार स्टेट में फ्रेश चॉइस फिल होंगी। अब बात करते हैं हम छत्तीसगढ़ स्टेट की, तो छत्तीसगढ़ स्टेट का first round कंप्लीट हो चुका है। second राउंड में यहाँ सिर्फ चॉइसें ही ली जाती हैं, registration फिर से ओपन नहीं होते हैं। ट्वेंटी नाइन सॉरी 26 अगस्त से लेके 31 अगस्त 23 तक आप चॉइस फिल कर सकते हैं second राउंड की। second राउंड के लिए फ्रेश चॉइस फिल करना जरूरी है, क्योंकि first round की चॉइसें हैं नल हो जाती हैं, तो second राउंड के लिए चॉइस फिल कर सकते हैं। यहाँ पर कर्नाटका स्टेट का चॉइस फिलिंग भी second round के लिए फिर से स्टार्ट होगा, अभी उसका शेड्यूल आया नहीं है, तो second राउंड में चॉइस से फिल कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट ने दोबारा registration किया है वो फ्रेश चॉइस फिल कर सकते हैं इसमें। तो चॉइस फिलिंग के लिए फिर से मौका दिया जाएगा इसमें सभी स्टूडेंट्स को, उसका शेड्यूल अभी आना बाकी है। बात करें केरला स्टेट की, तो केरला स्टेट के second राउंड का Result आ चुका है। ये प्रोविजनल Result है। कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ काफी ज्यादा हाई गई है। 539 मार्क्स लास्ट अल हजर का कॉलेज मिला है केरला स्टेट private की कंडीशन में। तो अगर आपने केरला के लिए अप्लाई किया था तो अपना Result चेक कर। अभी बात करेंगे महाराष्ट्र स्टेट के अपडेट के लिए, तो महाराष्ट्र स्टेट की second राउंड के लिए चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो गई है। महाराष्ट्र में second राउंड में registration नहीं होते हैं, फ्रेश registration. चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट आज 26 रात 12 बजे तक है। तो जिन कैंडिडेट को महाराष्ट्र स्टेट में चॉइस से फिल करनी है वो आज रात 12 बजे से पहले पहले महाराष्ट्र स्टेट के लिए फिल कर दें। Result 29 अगस्त ऑफ 23 तक आ जाएगा और फिजिकल ज्वाइनिंग की जो डेट रहेगी वो थर्ड सितंबर 23 रहेगी। 8 सितंबर तक आप रिजाइन कर सकते हैं seat को। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश स्टेट की, तो मध्य प्रदेश स्टेट की जो अलॉटमेंट आना है वो 28 अगस्त 23 को आएगा। रिपोर्टिंग 29 से 3 सितंबर 23 को रहेंगी इसमें मध्य प्रदेश स्टेट। अब बात करते हैं त्रिपुरा स्टेट की, तो त्रिपुरा स्टेट का Result आना है वो Result आएगा थर्टी सॉरी 29 अगस्त 23 को Result आ जाएगा। और इसमें जो फिजिकल वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का वो 4 सितंबर तक होगा और लास्ट डेट ऑफ admission भी त्रिपुरा स्टेट की 4 सितंबर तक होगी। अब बात करेंगे वेस्ट बंगाल की, तो वेस्ट बंगाल स्टेट में जो Result पब्लिश हुआ है ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त को कल पब्लिश हो चुका है second राउंड का, और इसकी जो रिपोर्टिंग लास्ट डेट रहेगी फर्स्ट सितंबर 23 रहेगी वेस्ट बंगाल स्टेट की। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड स्टेट का Result आज शाम पांच बजे के बाद डिक्लेयर किया जाएगा, ये एक दिन लेट हो चुका है। अब हम बात करेंगे आसाम स्टेट की, तो आसाम स्टेट की अभी जो Result आना है वो 28 अगस्त 23 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग 4 सितंबर 23 तक रहेंगी। हिमाचल प्रदेश का second राउंड का Result डिक्लेयर होगा, जो फाइनल seat एलोकेशन होगा वो 30 अगस्त 23 को होगा और इसमें जो प्रोविजनल seat अलॉटमेंट होगा वो आज हो जाएगा, यानी 26 अगस्त 23 को। ये हिमाचल प्रदेश का अपडेट है। इसमें लास्ट डेट ज्वाइनिंग फर्स्ट से 4 सितंबर 23 रहेगी। अब बात करें झारखंड स्टेट की, तो झारखंड के लिए जो चॉइस फिलिंग की डेट है आज लास्ट डेट है 26 अगस्त 23।
पंजाब स्टेट का second राउंड का Result आ चुका है, ये प्रोविजनल Result है और इसमें जो लास्ट डेट रहेगी ज्वाइनिंग की, वो ज्वाइनिंग की लास्ट डेट रहेगी 4 सितंबर 23 पंजाब स्टेट के लिए। तमिलनाडु के लिए भी second राउंड का शेड्यूल जारी हो चुका है। इसमें जो चॉइस फिलिंग के लिए टाइम है वो 28 अगस्त 23 तक रखा गया है। Result 31 अगस्त को आ जाएगा और डेट ऑफ ज्वाइनिंग लास्ट रहेगी 4 सितंबर 23 तमिलनाडु स्टेट के लिए। अभी हम बात करेंगे उड़ीसा स्टेट की, तो उड़ीसा स्टेट का जो second राउंड का अलॉटमेंट होगा वो आज हो जाएगा 26 अगस्त 23 को। इसके बाद में सॉरी जो अलॉटमेंट प्रोविजनल होगा वो आज हो जाएगा, फाइनल जो होगा वो 28 अगस्त 23 को हो जाएगा। उसके बाद में आप एडमिट का सॉरी अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो इसकी ज्वाइनिंग रहेगी वो 4 सितंबर 23 रहेगी उड़ीसा स्टेट की। तो ये मोस्टली स्टेट के स्टेट अपडेट्स थे, बाकी जैसे ही अपडेट आएंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके रखें ताकि हर प्रकार का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके और हर एक स्टेट की जो अपडेट होती है उसके बारे में हम वीडियो बनाते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।